नमस्कार प्यारे साथियों, तो कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बढ़िया होंगे और बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं आपको हमारे सेशन पसंद आ रहे होंगे। और आज मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी मैथ की क्लास नंबर चार में, जिसमें मैं अपना प्रैक्टिस सेट डिस्कस करेंगे। प्रैक्टिस सेट बहुत शानदार रहेगा। आपने इससे पहले हमारे तीन प्रैक्टिस सेट देख चुके होंगे आप, वो प्रैक्टिस सेट भी बहुत शानदार प्रैक्टिस सेट थे। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ हमारा मैथ का चौथा प्रैक्टिस सेट, जिसके जरिए आपकी एक तैयारी में छोटा सा रोल प्ले होगा, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा अपनी तैयारी को और ऊपर उठा सकते हैं। चलिए करेंगे अपना practice set start. Practice set number रहेगा आज हमारा चार। मैथ के सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन होंगे। चलिए दोस्तों करेंगे अपना प्रैक्टिस सेट स्टार्ट। देखिए आपको बोर्ड पर पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा, क्वेश्चन को देखिए और तीस सेकंड में सॉल्व कर अपना आंसर कमेंट में बताइए क्या आंसर रहेगा। ऑप्शन है क्वेश्चन के एक, माइनस दो, माइनस एक और दो। बताइए क्या आंसर रहेगा क्वेश्चन का। क्वेश्चन मैं बोर्ड पर लिख देता हूँ, x square minus one upon x plus one, ठीक है, बीच में दिया हुआ है साइन इसके माइनस का, और x square plus one upon x minus three, नहीं नाइन दिया हुआ है ये। देखिए इसको सॉल्व करिए और आंसर बताइए क्या आंसर रहेगा इसका सॉल्व कर कर, ठीक है। चलिए दोस्तों करते हैं इसको सॉल्व। देखिए इसमें आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, फॉर्मूला क्या पढ़ा होगा आपने, A square plus A square minus B square. ये फॉर्मूला आपने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा होगा। कैसे होता है फॉर्मूला, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूला का यूज़ करेंगे तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे हम। चलिए देखिए पहले इस वाले में यूज़ करते हैं इस फॉर्मूले का, एक्स स्क्वायर माइनस वन। देखिए एक का माइनस करो, माइनस है, अगर एक का स्क्वायर करो, क्यूब करो, वो एक ही वैल्यू रहती है, ठीक है, मतलब एक की वैल्यू सेम ही रहती है। चाहे उसका क्यूब कर लो, पावर हज़ार कर लो, दो हज़ार कर लो, पावर कितनी कर लो एक की पावर, उसकी वैल्यू एक ही रहनी है, ठीक है। चलिए कैसे करेंगे इसको हम, देखिए एक्स स्क्वायर माइनस वन उसी फॉर्म में मिल गया। देखिए x A square minus B square की फॉर्म में हम इसको तोड़ सकते हैं। कैसे तोड़ेंगे हम, एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन, ऐसे हम इसको तोड़ सकते हैं। और अपॉन में क्या है, एक्स प्लस वन, ये हमें अपॉन में दिया हुआ है। इसी टाइप से इसको देखते हैं। देखिए एक्स स्क्वायर प्लस नाइन, नहीं माइनस है, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन ये दिया हुआ है हमें। देखिए क्या हुआ, एक्स स्क्वायर और ये नाइन किसका स्क्वायर होता है, नाइन होता है तीन का स्क्वायर। क्या इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, एक्स प्लस तीन और एक्स माइनस तीन, ये लिख सकता हूँ इसको, ठीक है। इस अकॉर्डिंग, इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग मैंने इसको खोल दिया। अपॉन में क्या आएगा, एक्स माइनस तीन, ठीक है। देखिए ये वाला भी माइनस वाला है नीचे, यहाँ पर ये माइनस है, देखिए अब मुझे क्या मिलेगा, देखिए यहाँ पर x minus one और x minus one नीचे है, इससे ये खत्म हो गया। इस टाइप से इधर देखिए x minus तीन और ये भी x minus तीन, ये दोनों आपस में खत्म हो गया। देखिए इधर क्या बचा मेरे पास, x plus one बचा ये माइनस एक्स प्लस थ्री। अब देखिए इस ब्रैकेट को अगर खोल लूंगा मैं तो ये वाला माइनस अंदर जाकर प्लस को माइनस कर देगा चेंज। देखिए कैसे करेंगे, x plus one minus x minus का आ जाएगा, ये वाला जो माइनस है इसको भी माइनस कर देगा अंदर जाकर, ठीक है। देखिए x है, x खत्म, प्लस वन और माइनस तीन कितना बचेगा, माइनस के टू। क्वेश्चन का आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन ये समझ में आया होगा। क्वेश्चन बहुत सिंपल क्वेश्चन था और प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन था हमारा ये, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए दोस्तों क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। क्वेश्चन में क्या बोला है, दो वर्ष पूर्व एक गांव की जनसंख्या बारह हजार थी। यदि पिछले वर्ष, पिछले दो वर्षों में इसमें क्रमशः ढाई परसेंट और तीन परसेंट की वृद्धि हुई तो गांव की जनसंख्या कितनी है, वर्तमान में कितनी जनसंख्या है, मतलब दो साल पहले की दी हुई है हमें, दो साल पहले बारह हज़ार थी, उसके बाद पहले साल में उसमें ढाई परसेंट की वृद्धि कर दी, दूसरे साल में कर दी तीन परसेंट की वृद्धि, तो हमें बताना टोटल वृद्धि करके जनसंख्या कितनी बन गई, ठीक है। दो साल बाद जनसंख्या कितनी हो गई, ठीक है। चलिए करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। टोटल जनसंख्या कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, बारह हजार, ठीक है। बारह हजार में पहले वृद्धि कितनी हुई, ढाई परसेंट और दूसरी तीन परसेंट। देखिए इसको ढाई परसेंट को मैं थोड़ा सॉल्व करूंगा, परसेंट हटाऊंगा इसके नीचे से, जीरो लगा दूंगा, टू पॉइंट फाइव बटे सौ, इस पॉइंट से एक जीरो और नीचे लगा दूंगा। देखिए पच्चीस चौक आप सभी को पता होगा, पच्चीस चौक होते हैं सौ, कितना जाएगा एक बटा चालीस, इसको मैं एक बटा चालीस लिख सकता हूँ। और अगर मैं तीन परसेंट को क्या लिखूँ मैं तीन बटे सौ, मतलब बात कहने की क्या है, देखिए बढ़ने का क्या होता है, देखिए चालीस थी, मतलब इस जो नीचे वाली होती है इसको मानते हैं टोटल वैल्यू, टोटल वैल्यू पर एक बढ़ गया, मतलब चालीस से जनसंख्या इकतालीस हो गई। कैसे सॉल्व करेंगे, बारह हजार गुणा, देखिए ढाई परसेंट को सॉल्व करके मेरे पास क्या बना एक बटा चालीस, मतलब बात कहने की क्या है, किस टाइप से बढ़ी होगी परसेंटेज में, मतलब कोई वैल्यू अगर चालीस थी तो उस पर एक बढ़ गया, चालीस से इकतालीस हो गई वो, मतलब इकतालीस बटे चालीस बढ़ी है ना, उस टाइप से लिख दिया मैंने। अब देखिए तीन परसेंट है, मतलब सौ पर तीन, सौ का तीन ज़्यादा, मतलब सौ पर तीन बढ़ी, मतलब कितना हो गया, सौ पर तीन बढ़ाऊंगा तो कितना हो जाएगा मेरा इंटू एक सौ तीन बटे सौ, ठीक है। अब देखिए सॉल्व करेंगे, देखिए एक जीरो से ये, ये तीन जीरो काट देंगे इसको, देखिए बारह से कट, आ, चार कट से बारह कट जाएगा कितनी बार, तीन बार। अब मल्टीप्लाई करनी है एक सौ तीन की और एक इकतालीस इंटू तीन की। सबसे पहले इस, इसकी और इसकी गुणा कर लेंगे, कितना आ जाएगा मेरे पास ये तीन एक सौ तेईस गुणा एक सौ तीन, ये बचेगा मेरे पास। देखिए अगर मुझे कभी भी इस टाइप की गुणा करनी हो, मैं आपके लिए आपके लिए इस टाइप की गुणा करने का तरीका लेकर आया हूँ, सिंपल तरीका है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। मुझे करनी है एक सौ तेईस गुणा एक सौ तीन, देख लीजिए आप इसको कैसे करते हैं गुणा। देखिए इस टाइप की गुणा करने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं हम, सबसे पहले इसकी गुणा यहाँ पर करिए तीन के साथ, तीन तिया नौ, नौ को एज इट इज लिख दीजिए। अब देखिए क्या करिए, अब इसकी गुणा सबसे पहले यहाँ करिए दो के साथ, इसकी गुणा यहाँ कर दीजिए। देखिए तीन दूनी छः और जीरो की गुणा जब तीन के साथ करेंगे तो जीरो ही आ जाएगा, यहाँ पर छः लिख देंगे इन दोनों की गुणा करके, इसकी और इसकी गुणा करके। अब देखिए क्या करेंगे हम, अब इसमें करेंगे पूरी क्रॉस की गुणा, इसकी तीन की गुणा एक के साथ करेंगे, इस वाले एक की गुणा इसके साथ करेंगे और दो की गुणा जीरो के साथ करेंगे। कितना आएगा मेरे पास, तीन ही कम तीन, यहाँ से भी तीन आएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे, इन तीनों ही जो गुणा कर आएगी इसको जोड़ लेंगे, तीन ही कम तीन, तीन आ जाएगा, तीन ही कम तीन प्लस तीन, और देखिए दो की गुणा जीरो के साथ करेंगे तो जीरो आएगा, प्लस जीरो कितना आ जाएगा यहाँ पर, फिर से छः आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे, अब देखिए इसकी जीरो की मल्टीप्लाई एक के साथ और एक की मल्टीप्लाई इसकी दो के साथ, कितना आ जाएगा, जीरो की करेंगे एक के साथ जीरो आएगा और एक की करेंगे दो के साथ कितना आएगा, दो आ जाएगा। ठीक है, इतना हो गया सॉल्व। अब क्या करेंगे, इन दोनों की आपस में गुणा कर देंगे, एक की गुणा एक में तो एक आ जाएगा, कितना आ जाएगा, बारह हजार छः सौ उनहत्तर। ये इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। ठीक है, आपको मैंने इस क्वेश्चन में गुणा करनी सिखाई, तीन अंकों की गुणा कैसे करते हैं। चलिए अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन बहुत शानदार था ये भी, आपको समझ में आया होगा। देखिए क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। क्वेश्चन में क्या बोला है, एक दुकानदार एक उत्पाद पर क्रय मूल्य से पाँच परसेंट अधिक अंकित कर दिया, मतलब पाँच परसेंट उसने बढ़ा दिया, और अंकित मूल्य जो उसने लिखा है उसमें मूल्य, उस पर उसने क्या कर दिया, दस परसेंट की छूट दे दी, और कितने बेची, बेची, बेचा उत्पाद अपना, अट्ठारह सौ नब्बे रुपये में बेच दिया। तो उत्पाद का हमें क्रय मूल्य बताना है, मतलब उसका सीपी कितना था। ठीक है, सीपी की वैल्यू हमें बतानी है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को कैसे करेंगे क्वेश्चन सॉल्व। आप एक बार पहले आप ट्राई करिए। चलिए करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। देख लिया मैंने मान लीजिए सबसे पहले उसमें सीपी जो उसका क्रय मूल्य होगा, मैंने मान लिया क्रय मूल्य सौ हो गया उस पर, उसका क्रय मूल्य मान लिया मैंने अपनी तरफ से सौ मान लिया मैंने उसका क्रय मूल्य हो गया सौ। देखिए सबसे पहले लाइन देखिए क्या बोली है, क्रय मूल्य पर पाँच परसेंट अधिक अंकित किया। अगर मैं सौ का पाँच परसेंट निकालता हूँ तो कितना आएगा मेरे पास, पाँच ही आएगा। ठीक है, मतलब उसने क्रय मूल्य कितने परसेंट बढ़ा दिया, पाँच परसेंट बढ़ा दिया, कितना हो गया एक सौ पाँच। ये हो गया उसका एमपी मार्क प्राइस, मार्क कर दिया उसने इतना। अब देखिए क्वेश्चन में अगली लाइन देखिए क्या बोली है, मार्क प्राइस पर उसने दस परसेंट की छूट दी, अंकित मूल्य पर दस परसेंट की छूट दी। अगर मैं इसका एक सौ पाँच का दस परसेंट निकालता हूँ तो कितना आएगा मेरे पास, इस जीरो से जीरो काट दूंगा, ये कट जाएगा कितने बार, दो बार। एक मिनट, इसको ऐसे ना कर कर हम थोड़ा सॉल्व करेंगे। देखिए मार्क प्राइस कितना आ गया मेरे पास, मार्क प्राइस आ गया मेरे पास एक सौ पाँच आ गया। अब देखिए क्वेश्चन में क्या बोला, दस परसेंट की छूट दी, दस परसेंट की छूट का मतलब दस परसेंट काटेंगे इसको एक बटा दस। बात क्या नहीं क्या है, मतलब दस रुपये पर एक रुपये की छूट दी, मतलब कितने रुपए का बेचा उसने, वैल्यू दी उसने नौ रुपये की, नौ रुपये में दी उसने कितने की, दस रुपये की चीज़। यही होगी बात कहने की, मतलब दस रुपये, दस रुपये की जो चीज़ थी उसने नौ रुपये की दी है। फ्रैक्शन को सॉल्व कर रहा है, फ्रैक्शन में परसेंटेज को सॉल्व कर। इसकी वैल्यू क्वेश्चन में हमें कितनी दी हुई है, क्वेश्चन में दी हुई है अट्ठारह सौ नब्बे रुपये, इसकी वैल्यू दी हुई है हमें। जो मार्क प्राइस पर उसने छूट दी दस परसेंट की, मतलब दस रुपये की चीज़ को उसने नौ रुपये की बेचा, जो मार्क प्राइस, मार्क प्राइस से नौ रुपये में बेचा, उस हिसाब से उसका कितना वैल्यू दे रखी है अट्ठारह सौ नब्बे रुपये। देखिए इस नौ से इसको काट दें कितनी बार कटेगा ये, इक्कीस बार, ठीक है, क्योंकि इक्कीस नहीं में होता है वन एट नाइन, काट दिया हमने। अब देखिए एक सौ पाँच से काट देंगे, दो सौ दस को कितनी बार, दो बार काट देंगे, मतलब यहाँ से एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, इसकी मल्टीप्लाई इधर कर दूंगा तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी बीस। और मेरे से पूछा गया था क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मैंने स्टार्टिंग में कितना माना था सौ, तो C P is equal to बीस गुणा सौ, कितना आ जाएगा आंसर दो हज़ार रुपये। क्रय मूल्य कितना रहेगा दो हज़ार रुपये, ऑप्शन नंबर थर्ड। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा ये। चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, इक्यावन और सतहत्तर के बीच आने वाली अभाज्य संख्याओं का औसत बताना है। जो इक्यावन से लेकर सतहत्तर के बीच आने वाली बोल रहा है, इक्यावन और सतहत्तर को काउंट नहीं करना है, ठीक है, उसके बीच आने वाली संख्याओं का हमें औसत बताना है, कितनी अभाज्य संख्या उसके बीच में रहने वाली है, ठीक है। पहले पता लगाते हैं इक्यावन और सतहत्तर के बीच में कितनी अभाज्य संख्या है। इक्यावन डॉट डॉट सतहत्तर। देखिए अभाज्य संख्याएं वो होती हैं जो या तो एक से विभाजित होंगी या फिर स्वयं से डिवाइड, स्वयं से विभाजित होंगी, उन संख्याओं को हम अभाज्य संख्या बोलते हैं, ठीक है। उसी टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले क्या निकालेंगे, अभाज्य संख्या निकालते हैं कौन कौन सी इनके बीच में होंगी। देखिए इक्यावन के बाद आती है बावन, बावन अभाज्य संख्या नहीं है। तिरपन, पहली संख्या मिलेगी हमें तिरपन, तिरपन या तो एक से डिवाइड होगी या फिर खुद से डिवाइड होगी, तिरपन के पहाड़े में आएगी या फिर एक के पहाड़े में आएगी, तिरपन हो गई। अगली देखते हैं चौवन, चौवन नहीं है, पचपन नहीं है, छप्पन नहीं है, सत्तावन, सत्तावन भी नहीं है, अट्ठावन, अट्ठावन भी नहीं है, फिफ्टी नाइन, उनसठ, उनसठ या तो अपने पहाड़े में आएगी या फिर एक से डिवाइड होगी, उनसठ हो गई, उनसठ, साठ, साठ अभाज्य नहीं है, इकसठ, एक इकसठ आ जाएगी, इकसठ हो जाएगी। फिर देखते हैं बासठ, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ, सिक्सटी सेवन मिलेगी एक, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, एक इकहत्तर मिलेगी, ठीक है। कितनी हो गई है? पाँच हो गई, इकहत्तर हो गई। अब मिलेगी एक सेवेंटी थ्री, तिहत्तर। ये देखिए छह संख्या होती हैं, इक्यावन से सत्तर के बीच छह संख्याएं मिलेंगी हमें जो अभाज्य संख्याएं हैं, बाकी सब संख्याएं भाज्य संख्याएं मिलेंगी हमें, ठीक है। अब देखिए हमें बोला था इनका औसत निकालना है। देखिए औसत निकालने के दो तरीके होते हैं, या तो आप क्या करिए इन सबको जोड़िए, तिरपन, फिफ्टी नाइन, इकसठ, सिक्सटी सेवन, इकहत्तर और तिहत्तर, या तो इस तरह इन्हें जोड़िए आप, जोड़कर इनको डिवाइड करिए, एक तरीका तो वो है। लेकिन अगर इस टाइप से हम करने बैठेंगे तो हम क्वेश्चन को बहुत लंबा खींच देंगे और हमें टाइम भी लग जाएगा। देखिए हम क्या करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक स्मार्ट अप्रोच लगाएंगे। स्मार्ट अप्रोच कैसे लगाएंगे हम? देखिए जितनी भी संख्याएं दी हुई है हमें, इनमें से ना हम कोई भी एक संख्या को अपना औसत मान लेंगे। मान लीजिए मैंने इकसठ को अपना औसत मान लिया, मेरा औसत कितना हो गया इकसठ, ठीक है। इकसठ को मैंने अपना औसत मान लिया, मान लिया। देखिए ये संख्या जो तिरपन दी हुई है इकसठ से कितनी कम है, ये इकसठ से कितनी कम है, देखिए सात, ये इकसठ से माइनस आठ कम है, ठीक है। फिफ्टी नाइन को देखिए इकसठ से कितनी कम है, ये इकसठ से माइनस थ्री कम है, ठीक है। अब देखिए इकसठ से इकसठ तो जीरो ही कम होगी, इकसठ से देखिए सिक्सटी सेवन कितनी ज़्यादा है, प्लस सेवन हो गई, प्लस सेवन ज़्यादा हो गई। फिर देखिए इकसठ से इकहत्तर कितनी ज़्यादा है, प्लस कितनी ज़्यादा हो जाएगी, ग्यारह, प्लस ग्यारह ज़्यादा हो जाएगी। फिर देखिए इकसठ से तिहत्तर कितनी ज़्यादा है, प्लस बारह हो जाएगी। देखिए अब क्या करेंगे, माइनस वालों को अलग जोड़ लेंगे और प्लस वालों को अलग जोड़ लेंगे, कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, माइनस ग्यारह, इधर वालों को जोड़ते हैं प्लस को, देखिए अट्ठारह और बारह, अट्ठारह और बारह कितना हो जाएगा ये तीस, ठीक है तीस, एक मिनट, इकहत्तर तिहत्तर, ये देखिए ये यहाँ पर ग्यारह नहीं होगा, ये दस होगा, यहाँ पर दस होगा, ये हो गया हमारा बारह, ठीक है। अब देखिए इनको जोड़कर आएगा उनतीस, सत्रह और दस, दस और सात कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा, सत्रह और बारह उनतीस, ये प्लस का है उनतीस और ये माइनस के ग्यारह है, कितना बचेगा मेरे पास, कितना आएगा घटाकर, घटाकर आएगा मेरे पास इनको अट्ठारह, ठीक है। मैंने एवरेज कितना माना था, एवरेज माना था मैंने इकसठ, कितना माना था यहाँ पर कर देता हूँ मैं इसको सॉल्व, माना कितना था मैंने इकसठ, इकसठ प्लस देखिए कितना बढ़ रहा है, अट्ठारह बढ़ रहा है, अट्ठारह एक्स्ट्रा मिल रहा है, मतलब अट्ठारह ज़्यादा है, अभी जितना सॉल्व कराना है उसमें अट्ठारह ज़्यादा मिल रहा है। इस अट्ठारह को जो बचा हुआ है हमारे पास, छः संख्या में बराबर डिवाइड कर देंगे, टोटल संख्या कितनी थी हमारे पास छः, एक दो तीन चार पाँच छः, कितने में छः से डिवाइड कर देंगे, कितना बचेगा मेरे पास इकसठ। देखिए छः से अगर अट्ठारह को डिवाइड करूंगा मैं कितना आ जाएगा, अट्ठारह दिया छः दिया अट्ठारह होता है, प्लस तीन कितना आ जाएगा, इकसठ प्लस तीन चौंसठ, चौंसठ इस क्वेश्चन का मेरा आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। चौंसठ इस क्वेश्चन का आंसर रहने वाला है चौंसठ, सिक्सटी फोर। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसी टाइप की स्मार्ट अप्रोच हम आपको सिखाते रहेंगे बीच बीच में, वरना आप इसको क्वेश्चन को पहले सबको जोड़ते फिर उसको डिवाइड करते, छः से इसमें बहुत टाइम लग जाता है आपका। चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक व्यक्ति एक फंड में साधारण ब्याज पर दस हज़ार रुपये जमा किए। एक व्यक्ति ने कितने जमा किए, दस हज़ार रुपये, ठीक है। फंड में ब्याज दर जो है प्रत्येक वर्ष चार परसेंट की वृद्धि हो जाती है, मतलब पाँच चार वर्ष चार परसेंट ना हर एक साल में उसमें दर में वृद्धि हो जाती है, ठीक है। यदि राशि जमा करने के समय उसकी ब्याज दर कितनी थी, आठ परसेंट थी, ठीक है। तो पाँच वर्ष बाद बताना उसके द्वारा कितना लाभ अर्जित किया जाएगा, मतलब कितना ब्याज उसे मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आपने पढ़ लिया होगा, क्वेश्चन को सॉल्व करिए। अब आपके पास तीस सेकंड का टाइम है। चलिए दोस्तों करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, उसने कितनी राशि निवेश करी, दस हज़ार रुपये, मतलब पी प्रिंसिपल अमाउंट कितना हो गया, दस हज़ार रुपये। और रेट कितनी दी हुई है, रेट दी हुई है आठ परसेंट, कॉमा ये बढ़ रही है। देखिए क्या बोली है, वृद्धि बोली है चार परसेंट की, मतलब पहले साल आठ हुई, फिर अगले साल कितनी हो जाएगी, देखिए आठ परसेंट की, ठीक है। अब देखिए इसको हर साल बढ़ाना है, मतलब पहले साल मतलब first year, rate second year, rate third year और रेट फोर्थ ईयर और रेट इस टाइप से रेट फाइव ईयर कितनी हो जाएगी। देखिए पहले साल में आठ थी, इसमें चार बढ़ा देंगे कितनी हो जाएगी, बारह, फिर बारह में चार बढ़ा देंगे कितनी हो जाएगी, सोलह, सोलह में चार बीस और बीस में चार चौबीस, मतलब इतना इतनी परसेंट रेट हमें ब्याज देगी, मतलब इतना ही ब्याज हमें मिलने वाला है पाँच साल में। कितना जो जाएगा ब्याज, कितने कितने परसेंट का ब्याज मिलेगा हमें, देखिए आठ और बारह बीस, बीस और सोलह छत्तीस, छत्तीस और बीस, छत्तीस और बीस हो जाएगा छप्पन, छप्पन और चौबीस अस्सी। मतलब क्या बात है कहने की, पाँच साल में हमें अस्सी परसेंट ब्याज मिलेगा, मतलब जो राशि हमारे पास है दस हज़ार रुपये, दस हज़ार का अस्सी परसेंट हमें ब्याज ब्याज में मिल जाएगा। कैसे निकालेंगे दस हज़ार का अस्सी परसेंट, दो जीरो दो जीरो काट देंगे कितना हो जाएगा, अस्सी इंटू सौ करेंगे कितना आ जाएगा, आठ हज़ार। मतलब यही हमारा ब्याज मिलेगा, आठ हज़ार रुपये में ब्याज मिलेगा, ये हमारा आंसर रहेगा। ऐसा is equal to आठ हज़ार रुपये, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी रहेगा इसका आंसर हमारा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए अब देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन क्या रहेगा हमारा अगला क्वेश्चन। देखिए आपको क्वेश्चन स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। क्वेश्चन में क्या बोला है, एक संख्या को अठहत्तर से विभाजित किया जाता है, अठहत्तर से विभाजित करने पर भागफल कितना मिलता है, दो सौ अस्सी, और शेषफल मिलता है जीरो, ठीक है, मतलब कंप्लीट डिवाइड है अठहत्तर से, ठीक है। यदि उस संख्या को पैंसठ से विभाजित किया जाए तो शेषफल का मान बताना है, शेषफल कितना मिलेगा हमें, ठीक है, शेषफल बताना है कितना मिलेगा।
ठीक है, चलिए बताइए क्या रहेगा शेषफल। ऑप्शन आपके पास है एक तीन जीरो दो, बताइए कौन सा रहेगा इसका शेषफल। चलिए करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, एक संख्या अठहत्तर से कंप्लीट विभाजित है, मतलब पूरी तरह से विभाजित है, और भागफल कितना मिलता है दो सौ अस्सी है। अगर मुझे संख्या का पता लगाना हो, संख्या कैसे पता लगाऊंगा मैं, अठहत्तर गुणा दो सौ अस्सी। अगर मैं इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे पता लग जाएगा वो कौन सी संख्या है जो अठहत्तर से विभाजित है कंप्लीट। ठीक है, मुझे क्या करना है, इस संख्या को मुझे पैंसठ से भाग देना है अब। ठीक है, पैंसठ से भाग देना है, सॉल्व करते हैं इसको। देखिए पैंसठ तेरह से काटेंगे इसको, तेरह पंजे पैंसठ, और इसको काट देंगे तेरह से, तेरह चिंग अठहत्तर आ जाएगा अठहत्तर। अब देखिए इस पाँच से इस दो सौ अस्सी को काट देंगे, दो सौ अस्सी को काटेंगे जब पाँच से कितनी बार जाएगा ये, पाँच और छप्पन बार। देखिए छप्पन बार इतना आ गया, इस जो ऊपर आया मेरे पास इसकी मल्टीप्लाई से मुझे कोई लेना देना नहीं है। देखिए नीचे हमारा पैंसठ बिल्कुल खत्म हो गया, पैंसठ का कुछ नहीं बचा, और पैंसठ का नीचे बचा हमारे पास जीरो, मतलब पैंसठ से कंप्लीट तरह से डिवाइड हो जाएगी। मतलब हमसे पूछा था भागफल की, भागफल तो जो भी आएगा आएगा, लेकिन हमसे पूछा है शेषफल कितना आएगा। अगर देखिए शेषफल जब पैंसठ बिल्कुल खत्म हो गया तो शेषफल कितना आएगा, शेषफल शेषफल रहेगा जीरो। ठीक है, मतलब ये संख्या पैंसठ से भी कंप्लीटली विभाजित हो जाएगी। ठीक है, बोल सकते हैं इसका शेषफल जीरो रहेगा, ये संख्या पैंसठ से भी पूरी तरीके से विभाजित हो जाएगी। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका आंसर रहेगा। चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है, कॉस ए is equal to तिरसठ बटे पैंसठ। ठीक है, और हमें क्या बताना है, tan A plus cot A बताना है, दशमलव के दशमलव अंक तक बताना है कितना उनका आंसर आएगा, दशमलव अंक तक इनको जोड़कर कितना आएगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, कोट ए नहीं cos A is equal to कितना दिया हुआ है, तिरसठ बटे पैंसठ। ठीक है, देखिए आप सभी को पता होगा जो ये जो ट्रिग्नोमेट्री होती है हमारी, मतलब जो ये cos sine tan cosec sec cot, ये जो होता है हमारे समकोण त्रिभुज पर वर्क करते हैं, मतलब जो समकोण त्रिभुज होता है उसके लिए अप्लाई होते हैं, उस पर अप्लाई होते हैं। ठीक है, देखिए आप सभी ने पढ़ा होगा लंब बटे लाल बटे कक्का, मतलब क्या हो, ये होती है साइन, ये कॉस और ये टेन, और बाकी जो बचे cosec sec cosec sec cot, वो इनके अपोजिट में हो जाते हैं। ठीक है, देखिए मैं क्या बोला है, कॉस ए बोला हुआ है। ठीक है, ट्रायंगल में बताता हूँ मैं आपको, ये ट्रायंगल हो गया मेरे पास। देखिए क्या बोला है, कोस ए, यहाँ से अगर मैं देखता हूँ देखिए कोस क्या होता है, लंब आधार बटे कर्ण, मतलब जो ऊपर वाला है वो हो गया आधार ए बी सी, आधार ये हो गया, आधार की वैल्यू हो गई तिरसठ और कर्ण की वैल्यू कितनी हो गई सिक्सटी फाइव। ठीक है, देखिए ये जो होता है पैंसठ तिरसठ और एक सोलह, सोलह, ये एक त्रिभुज के त्रिक होते हैं, समकोण त्रिभुज के त्रिक, मतलब अगर आप इन दोनों का स्क्वायर निकालोगे तो आपको 65 मिल जाएगा, 65 का स्क्वायर मिलेगा आपको, तो आप इसको 65 बना सकते हो। ठीक है, तो पाइथागोरस की पर मैंने अगर आप चेक करोगे इसको, जब सोलह का और तिरसठ का स्क्वायर आप जोड़ोगे कर कर तो आपको पैंसठ का स्क्वायर मिलेगा। ठीक है, ये होता है त्रिक, इसको बोलते हैं पाइथागोरस के त्रिक।
ठीक है, ऐसे मिल जाएगा। अब देखिए मेरे से क्या पूछा है क्वेश्चन में, मुझे तीनों का मिल गया, तीनों तीनों भुजाओं की वैल्यू मुझे मिल गई। अब देखिए क्वेश्चन में पूछा है मेरे से tan A, tan A plus cot A is equal to क्या रहेगा। देखिए टेन ए और कोट ए, देखिए टेन जो होता है, जो, जो कोट होता है टेन का अपोजिट होता है, मतलब टेन की वैल्यू निकाल लेंगे यहाँ से और कोट की वैल्यू निकाल लेंगे, उसको ही उल्टा करके लिख देंगे। देखिए टेन क्या होता है, आधार बटे लंब बटे आधार। लंब कितना है यहाँ पर, लंब मिला मुझे सोलह और आधार कितना मिला सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री कैसे लिख देंगे, सोलह बटे सिक्सटी थ्री प्लस, देखिए अगर मुझे कोट को लिखना है ना तो कोट को मैं इसका अपोजिट बनाकर लिख दूंगा तिरसठ बटे सोलह, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, क्योंकि इनका एलसीएम निकालेंगे बहुत लंबा पड़ जाएगा। इसकी मल्टीप्लाई इधर और इसकी मल्टीप्लाई इधर करेंगे, कितना आ जाएगा, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन प्लस तिरसठ का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, देखिए तिरसठ दिया हुआ है मुझे, इसका स्क्वायर निकालना हो तो क्या करेंगे, देखिए तीन का स्क्वायर होता है नौ, नौ को ऐसे लिख देंगे। अब क्या करेंगे, इसकी और इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, छः तीन अट्ठारह और इसकी मल्टीप्लाई, इसकी जो मल्टीप्लाई कर रहेगा इसकी मल्टीप्लाई दो के साथ कर देंगे, छः तीन अट्ठारह, अट्ठारह दो, अट्ठारह की मल्टीप्लाई दो के साथ करेंगे कितना आएगा, छत्तीस का आ जाएगा छः, छत्तीस का छः आ जाएगा। अब बचेगा कितना हासिल, बचेगा तीन, छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस प्लस तीन उनतालीस, कितना आ जाएगा, ये हमारा तिरसठ का स्क्वायर रहेगा उनतालीस उनहत्तर, और अपन में क्या आ जाएगा सोलह गुणा तिरसठ। देखिए अब जोड़ते हैं इनको, कितना जाएगा जोड़ करिए छप्पन, छप्पन को इसको जोड़ेंगे कितना आएगा तिरसठ को, दो सौ छप्पन और तीन सौ, तीन हज़ार नौ सौ साठ, नौ सौ तिरसठ को जोड़ते हैं, अलग से जोड़ते हैं इसको भी हम, उनतालीस तिरसठ तिरसठ, उनतालीस तिरसठ प्लस दो सौ छप्पन कितना आ जाएगा नाइन, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर कितना आएगा ग्यारह का एक हासिल लगेगा मेरे पास, एक ग्यारह का फिर से एक आ जाएगा ग्यारह, और एक बारह का दो हासिल लगेगा एक, तीन और एक चार, बयालीस उन्नीस, कितना आ जाएगा बयालीस उन्नीस। अब अब इसकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तिरसठ की और सोलह की मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा सोलह तीन अड़तालीस, इसकी मल्टीप्लाई कर आ जाएगा मेरे पास एक हज़ार आठ। देखिए मुझे ऑप्शन देखिए कैसे दिख रहे हैं, ऑप्शन दिख रहे हैं चौदह, चार पॉइंट एक नौ, दो पॉइंट सेवन सिक्स और तीन पॉइंट एक चार और पाँच पॉइंट दो तीन। देखिए मैं अप्रॉक्स में आंसर लगाऊंगा इसका, अप्रॉक्स में आंसर कैसे लगाएंगे, अगर देखिए मैं एक हज़ार, एक हज़ार आठ गुणा चार करूँ मैं, देखता हूँ कितना आएगा, चार से मल्टीप्लाई कर एक हज़ार आठ का चार गुना कितना बनता है मेरे पास, बत्तीस का दो हासिल लगेंगे तीन, तीन जीरो चार, चार हज़ार बत्तीस। अगर मैं पाँच में जाऊँ, इससे पाँच नंबर पर जाऊँ, पाँच में बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, पाँच में मतलब पाँच हज़ार के आसपास पहुँच जाएगा। तो मैं इसका आंसर ऑप्शन देखकर कैसे लगाऊंगा, चार नंबर का जो चार के रिलेटेड ऑप्शन होगा उसका मैं आंसर लगा दूंगा। इसका चार से रिलेटेड कौन सा है, चार पॉइंट एक नौ, ये इस क्वेश्चन का मेरा आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा।
चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन क्या है हमारा, इसको साफ कर देता हूँ पहले। देखिए क्वेश्चन देखिए आप, क्वेश्चन में बोला है ए किसी कार्य को बारह दिन में कर देता है और बी उसी काम को पंद्रह दिन में कर देता है, यदि दोनों मिलकर काम करें तो कितने दिन में कर देंगे। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। ए बारह दिन और बी पंद्रह दिन, ठीक है, दोनों में, दोनों से कंप्लीट काम कराना है, ए प्लस बी कितने दिन में कर देंगे, ठीक है, ये बताना है क्वेश्चन में। इन दोनों का एलसीएम निकाल लेंगे, पंद्रह का और बारह का एलसीएम कितना आएगा, साठ। साठ एक ऐसी संख्या है जिसको बारह से भी डिवाइड हो जाएगी जो और पंद्रह से भी डिवाइड हो जाएगी, मतलब इसको क्या बोल सकते हैं हम, टी डब्ल्यू, मतलब टोटल वर्क इतना करना है हमें, ठीक है। साठ से बारह से अगर साठ को डिवाइड करेंगे कितनी बार जाएगा, पाँच बार, और पंद्रह से करेंगे कितनी बार जाएगा, चार बार। ये जो है हमारे पास यही क्षमता, एफिशिएंसी, ठीक है। हमसे पूछा था ए और बी, टोटल वर्क कितना है, साठ। अगर हमें ए और बी का निकालना है काम कैसे करेंगे हम, कुल कार्य बटे कुल क्षमता। तो हमसे ए और बी का पूछा है। देखिए टोटल कार्य कार्य कितना है, साठ, और कुल क्षमता कितनी हो जाएगी, पाँच और चार नौ। ए और बी से कराना है, दोनों की क्षमता मिलाकर कितनी आ जाएगी, नौ, ठीक है। अब देखते हैं, डिवाइड करते हैं, कितना आ जाएगा, नौ छिंग चौवन, छः आ जाएगा, बचा कितना शेषफल, शेष कितना बचेगा, छः, नौ छिंग चौवन, छः बचेगा, छः बटे नौ। सॉल्व करेंगे छः दो बटे तीन, ये हमारा क्वेश्चन का आंसर रहेगा, छः सही दो बटे तीन, ऑप्शन नंबर बी रहेगा क्वेश्चन का आंसर। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए दोस्तों, आपको बोर्ड पर एक लंबा चौड़ा सा क्वेश्चन दिख रहा होगा। क्वेश्चन एक बहुत ही साझेदारी का क्वेश्चन है, साझेदारी का बताना है, साझेदारी किस टाइप से साझेदारी की हुई है इसमें क्वेश्चन में। देखिए क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं। क्वेश्चन में देखिए क्या बोल रहा है, पहली लाइन देखिए, कपिल ने अप्रैल 2022 में 30 लाख के निवेश के साथ एक व्यवसाय शुरू किया, ठीक है, कितने के, तीस साल से, तीस लाख से, ठीक है। उसके बाद छः महीने के बाद उसका दोस्त कुणाल 25 लाख के निवेश के साथ उसके साथ जुड़ जाता है, ठीक है, जुड़ गया 25 लाख के निवेश के साथ। फिर देखिए आगे क्या बोला है, फरवरी 2023 में कपिल की पूर्व कक्षा की साथी सलोनी ने भी पहले के दो सदस्य मतलब, मतलब कुणाल और कपिल दोनों के, दोनों ने जितनी साझेदारी लगाई थी, दोनों के जोड़ जितना दोनों का योग होगा उसके बराबर राशि निवेश कर दी। तो कपिल द्वारा व्यवसाय, व्यवसाय करने की दिनांक से तीन वर्ष बाद लाभ अर्जित का अनुपात बताना है। मतलब जिस दिन से कपिल ने स्टार्ट करा था बिजनेस उसके हमें तीन साल काउंट करने हैं, तीन साल आगे जाना है और हमें बताना है उनका जो लाभ होगा उसमें क्या अनुपात रहेगा, लाभ का अनुपात बताना है, ठीक है।
चलिए करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व। अनुपात निकालना है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन की लैंग्वेज पर मत जाना बिल्कुल भी, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, जितनी लैंग्वेज दी हुई है क्वेश्चन की इससे बहुत हल्का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए सबसे पहले देखिए सबसे पहले बोला है कपिल, कपिल ने कितने पैसे लगाए? कपिल ने लगाए तीस लाख रुपए, तीन चार पाँच छः, तीस लाख रुपए लगाए कपिल ने। कपिल के कपिल, कुणाल और सलोनी, तीन हो गए हैं, ठीक है। देखिए कपिल लगा, कपिल लगाए तीस लाख रुपए, कुणाल ने कितने लगाए? पच्चीस लाख रुपए, पच्चीस लाख रुपए कुणाल ने लगाए। और सलोनी ने क्या करा? सलोनी ने जो इन दोनों का योग था उसके इक्वल पैसे लगाए, मतलब इन दोनों का योग कितना हो जाएगा? तीस लाख और पच्चीस लाख, कितना लगाया? पचपन लाख रुपए। सलोनी ने लगाए पचपन लाख रुपए, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए टाइम पीरियड देखते हैं इसका। देखिए जो कपिल था उसने कंप्लीट टाइम पीरियड लगाया, मतलब उसने कितने तीन साल लगाया, और तीन साल में कितने महीने होते हैं? तीन साल में महीने बनेंगे इंटू छत्तीस महीने। इसी टाइप से कुणाल के देखते हैं, कुणाल ने क्या करा? कुणाल ने करा छः महीने बाद, मतलब छः महीने बाद मतलब छत्तीस महीने टोटल, टोटल पर काम करना है, टोटल छत्तीस महीने के लिए निकालना है, छत्तीस से छः महीने बाद लगाया, छत्तीस माइनस छः इंटू तीस महीने के लिए, ठीक है। उसी टाइप से सलोनी को देखते हैं, सलोनी ने क्या बोला? सलोनी ने कब लगाया? फरवरी 2023 में, मतलब कितने महीने बीत चुके थे एक साल के? फरवरी तक, फरवरी तक एक साल में बारह महीने होते हैं, फरवरी होता है अप्रैल से स्टार्ट हुआ था, फरवरी तक कितने महीने हो जाएंगे? दस महीने, मतलब दस महीने बाद लगाया उसने। टोटल महीने छत्तीस, छत्तीस माइनस दस करेंगे कितना बचेगा मेरे पास? छत्तीस माइनस दस करेंगे तो कितना बचेगा? छब्बीस महीने, मतलब सलोनी ने कितने महीने के लिए लगाया? छब्बीस महीने के लिए, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं। देखिए इसके पास है छः जीरो, पाँच जीरो से इसकी पाँच जीरो खत्म, इसकी भी पाँच जीरो खत्म, ठीक है। अब नीचे और सॉल्व कर ले, कर लेते हैं इसको। देखिए पाँच से काटेंगे, पाँच से कित-, कितनी, कितनी बार कटेगा? छः बार कटेगा, ये कटेगा पाँच से पाँच बार, ये कटेगा पाँच से ग्यारह बार। बचा क्या मेरे पास? छः गुणा छत्तीस अनुपात पाँच गुणा तीस अनुपात ग्यारह गुणा छब्बीस, ये बचा मेरे पास। अब देखिए मैं एक बार इसको दो से काटूंगा, दो से कटेगा कितनी बार? अट्ठारह बार, ये दो से कटेगा पंद्रह बार, और ये दो से कटेगा तेरह बार। क्या बचेगा मेरे पास? छः गुणा अट्ठारह अनुपात पाँच गुणा पंद्रह अनुपात ग्यारह गुणा तेरह। अब देखिए मल्टीप्लाई करेंगे इनकी, अट्ठारह छिक्के होता है एक सौ आठ अनुपात पिचहत्तर, पंद्रह पंजे पिचहत्तर अनुपात कितना आ जाएगा? एक सौ तिरालीस। यही क्वेश्चन का हमारा आंसर रहेगा, मतलब तीन साल के बाद उनके लाभ का अनुपात क्या रहेगा? एक सौ आठ अनुपात पिचहत्तर अनुपात एक सौ तिरालीस। ऑप्शन नंबर रहेगा मेरा बी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। ये साझेदारी का क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन की लैंग्वेज बहुत लंबी चौड़ी थी, क्वेश्चन करने में क्या था, बिल्कुल हलवा क्वेश्चन।
चलिए अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन को मिटा देते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या बोला है, यदि कोई व्यक्ति किशमिश को तीन सौ बीस रुपये प्रति किलो खरीदता है, कितने, तीन सौ बीस रुपये प्रति किलो, और फिर उसने क्या करा, छः रुपये प्रति पच्चीस ग्राम पर बेच दिया, तो उसका लाभ या हानि बताना है, लाभ या हुआ इसका या हानि हुआ, ठीक है, उसका लाभ या हानि परसेंट बताना है। ऑप्शन दिए हुए हैं बीस परसेंट हानि, पच्चीस परसेंट हानि, पच्चीस परसेंट लाभ, और ऑप्शन अगला है बीस परसेंट का लाभ, ठीक है। देखिए पहली लाइन पढ़िए क्वेश्चन की, पहली लाइन में क्या बोला है, एक किलो कितने के, एक के जी तीन सौ बीस रुपये के, ठीक है, इतने के एक किलो खरीदे उसने। अगली लाइन पढ़िए, अब क्या बोला उसने, छः रुपये ढाई सौ ग्राम, मतलब कितने ग्राम, पच्चीस ग्राम दिया ना, पच्चीस ग्राम कितने रुपए के, छः रुपये के। अगर देखिए इस पच्चीस ग्राम को मुझे एक किलो करना हो तो मुझे इसे मल्टीप्लाई किससे करनी पड़ेगी, अगर मैं इसे पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दूं मैं चालीस से, अगर इधर मल्टीप्लाई करी तो इधर भी मल्टीप्लाई चालीस करना पड़ेगा। कितना हो जाएगा यहाँ पर, एक हज़ार ग्राम is equal to इधर कर देंगे दो सौ चालीस हो जाएगा इधर, ठीक है। देखिए इधर भी एक किलो हो गया, यहाँ भी एक किलो हो गया। एक किलो पहले उसने खरीदे कितने, तीन सौ बीस के, और देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो कंडीशन उसने दी हुई है उसके अकॉर्डिंग उसको एक किलो के कितने पैसे मिल रहे हैं, दो सौ चालीस रुपये। मतलब ये एस पी, ये सी पी, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में मिल गया क्वेश्चन का। देखिए कितना है, सी पी तीन सौ बीस है और एस पी कितना है, दो सौ चालीस रुपये। लाभ प्रतिशत, लाभ हानि प्रतिशत कैसे निकालते हैं हम, देखिए यहाँ पर हानि हो रखी है, देखिए तीन सौ बीस से दो सौ चालीस पर पहुंच गए, कितने की हानि हुई, अस्सी रुपये की। और हानि किस पर होती है, हानि होती है क्रय मूल्य पर, क्रय मूल्य कितना है तीन सौ बीस, सॉल्व करेंगे, काट देंगे कितना हो जाएगा, एक बटा चार आया वैल्यू। इसको अगर मुझे परसेंटेज में बदलना हो तो क्या करूँगा, मल्टीप्लाई हंड्रेड, काट देंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस परसेंट की हानि, पच्चीस परसेंट की हानि क्वेश्चन में हुई है, ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन था ये बिल्कुल, और सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं है जो एग्जाम में ना आया हो। चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या है हमारा अगला क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन क्या है अगला हमारा क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, दो वर्ष पूर्व एक छोटे शहर की जनसंख्या कितनी थी, साठ हज़ार थी। प्रथम वर्ष में इसमें पाँच परसेंट की वृद्धि हुई, लेकिन महामारी के कारण क्या हुआ, महामारी के कारण इसमें दस परसेंट की कमी आ गई। तो वर्तमान वर्ष, वर्तमान जनसंख्या बतानी है क्या रहेगी, दो वर्ष बाद वर्तमान जनसंख्या क्या रहेगी। दो वर्ष पहले की दी हुई है हमें, दो वर्ष बाद की बतानी है वर्तमान में, मतलब दो वर्ष बाद वर्तमान में पहुंच जाएंगे उसकी बतानी है हमें।
देखिए कैसे करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व। क्वेश्चन को करेंगे सॉल्व। सबसे पहले देखिए कितनी दी हुई है। सबसे पहले दी हुई है जनसंख्या कितनी दी हुई है, साठ हज़ार दी हुई है, साठ हज़ार रुपये। देखिए पहले क्या हुआ, पाँच परसेंट की वृद्धि दर फर्स्ट कितनी दी हुई है, पाँच परसेंट। अगर इसको मैं सॉल्व करूँ थोड़ा बहुत, देखिए पाँच बटे सौ काटूंगा इसको कितना हो जाएगा, एक बटा बीस। मतलब बात क्या नहीं की, कहने की क्या है, बीस पर एक बढ़ाना, मतलब बीस से इक्कीस हो जाएगी चीज़ कोई, ठीक है, बीस, बीस थी उससे बढ़कर इक्कीस हो जाएगी, एक बढ़ जाएगा बीस पर, ठीक है। इस तरह से दूसरी को सॉल्व करते हैं, सेकंड दस परसेंट, इसको सॉल्व करेंगे एक बटा दस हो जाएगा ये, मतलब दस की चीज़ पर एक बढ़ना, एक घटना, मतलब वृद्धि कमी हुई ना, एक घट गई दस पे, मतलब दस से नौ होगी, इसको लिख सकते हैं नौ बटे दस, और इसको लिख सकते हैं हम इक्कीस बटे बीस। इसका यूज़ करूँगा क्वेश्चन में। देखिए क्वेश्चन में कैसे यूज़ करूँगा इसका मैं, मुझे जनसंख्या बतानी दो वर्ष बाद की, स्टार्टिंग कितनी थी, साठ हज़ार इंटू, देखिए सबसे पहले क्या हुआ, वृद्धि हुई कितने परसेंट की, पाँच परसेंट की, और पाँच परसेंट को मैं लिख सकता हूँ बीस बटे इक्कीस, इक्कीस बटे बीस लिख सकता हूँ। फिर क्या हुआ, दस परसेंट की कमी हुई, इसको दस परसेंट की कमी कैसे लिख सकता हूँ मैं, नौ बटे दस, मतलब दस पर एक की कमी हो गई, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं इसको, इस जीरो से ये दो जीरो खत्म, ठीक है। अब सॉल्व करेंगे और इस दो से छः सौ खत्म, कितनी बार, तीन सौ बार। अब मल्टीप्लाई करेंगे कितना जाएगा, तीन सौ गुणा, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर इक्कीस निम्न होता है वन एट नाइन। अब मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों जीरो को तो एज it is उतार देंगे। देखिए तीन निम्मा सत्ताईस, सत्ताईस का सात आ जाएगा, हासिल लगेंगे दो, तीन अट्ठे चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस का छः आ जाएगा, हासिल लगेंगे दो, तीन कम तीन, तीन और दो पाँच, छप्पन हज़ार सात सौ। ये शहर की जनसंख्या रहने वाली है दो साल बाद, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर रहने वाला है, ठीक है। चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन रहेगा हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन, इसके बाद करेंगे अपनी क्लास को समाप्त। चलिए देखते हैं अपना आज का आखिरी क्वेश्चन। देखिए बोर्ड पर देखिए आपको क्वेश्चन दिखाई देने लग गया होगा, क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। चलिए दोस्तों देखते हैं अपना आज का आखिरी क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। क्वेश्चन में क्या बोला है, निम्नलिखित तालिका में, तालिका अंग्रेजी की चार यूनिट परीक्षाओं में चार छात्रों द्वारा प्राप्त अंक प्रदान करती है। तालिका में को ध्यानपूर्वक पढ़िए और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। प्रश्नों का उत्तर बोला है, चारों छात्रों के औसत में सबसे अधिक औसत किसका है। ऑप्शन में चार छात्र कौन कौन से दिए हुए हैं, रवि, रानी, राजू, रेखा, ठीक है। औसत बताना है हमें यूनिट टेस्ट का। देखिए एक एक को चेक करेंगे और पता लगाएंगे सबसे ज़्यादा मार्क्स किसके हैं, सबसे ज़्यादा एवरेज किसका है। एवरेज कैसे निकालते हैं, जो प्रेक्षणों का योग बटे कुल प्रेक्षण, मतलब इनके जो सबसे सबके अंक हैं उन्हें जोड़ेंगे, उनको चार से डिवाइड कर देंगे क्योंकि चार ही यूनिट टेस्ट है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले रानी को जोड़ देखते हैं हम। रानी, रानी, रानी के मार्क्स कितने हैं? रानी है बीस प्लस बाईस प्लस चौबीस प्लस तेईस, ये रानी के मार्क्स हो गए, ठीक है। इसको जोड़ते हैं, अगर औसत निकालना हो मतलब चार, रानी के टोटल मार्क्स कितने हो गए, इसको चार से डायरेक्ट डिवाइड कर देंगे, ठीक है, चार से डायरेक्ट डिवाइड कर देंगे, जोड़ेंगे इसको। देखिए बाईस और बीस कितना हो जाएगा, बयालीस, बयालीस और चौबीस छियासठ, छियासठ और तेईस कितना हो जाएगा, एटी नाइन, एटी नाइन बटे चार, डिवाइड करेंगे इसको कितना हो जाएगा, two two point two five. पहले का रानी का औसत मिल गया बाईस पॉइंट टू फाइव, ठीक है। अब अगला चेक करते हैं, अगला मिलेगा रवि का, रवि भैया, रवि भैया को भी चेक करते हैं ऐसे ही। रवि भैया कितने दिए बाईस प्लस अट्ठारह प्लस चौबीस प्लस बीस। रवि भैया को चेक करते हैं, इसको भी चार से भाग देते हैं चेक कर कर। देखिए बाईस और अट्ठारह कितना हो जाएगा, चालीस, चालीस और चौबीस चौंसठ, चौंसठ और बीस हो जाएगा चौरासी, चौरासी बटे चार कितना हो जाएगा, दो और एक इक्कीस। रवि भैया मिल गए हमें इक्कीस। अब चेक करते हैं राजू भैया को, राजू, राजू भैया को कैसे चेक करेंगे, राजू भैया का देखिए, राजू भैया दिए हुए चौबीस प्लस बाईस प्लस बीस और चौबीस। राजू भैया को चेक करेंगे, देखिए चौबीस चौबीस अड़तालीस, अड़तालीस और बाईस कितना हो जाएगा, सत्तर, सत्तर और बीस नब्बे, नब्बे बटे चार। राजू भैया कितना आ जाएंगे सॉल्व कर कर, नब्बे कितना आ जाएगा, दो बचेगा एक, ऊपर से उतारेंगे जीरो, फिर दो आ जाएगा, फिर बचेगा, बचेगा कितना, दो बचेगा, ऊपर से फिर पॉइंट लाएंगे, साढ़े बाईस आ जाएंगे राजू भैया, ठीक है। अब चेक करते हैं रेखा दीदी को, रेखा, रेखा दीदी का क्या दिया हुआ है, रेखा दी है बीस प्लस इक्कीस प्लस बाईस प्लस तेईस बटे चार। करते हैं रेखा दीदी को चेक, देखिए बीस और बाईस चवालीस, चवालीस और इक्कीस कितना हो जाएगा, नहीं बीस और बाईस बयालीस, बयालीस और इक्कीस तिरसठ, तिरसठ और तेईस कितना हो जाएगा ये eighty six, eighty six divide by चार कितना आ जाएगा, दो एक इक्कीस, इक्कीस पॉइंट फाइव, इक्कीस पॉइंट फाइव आ जाएगा। देखिए सबसे ज़्यादा किसका है, देखिए सबसे ज़्यादा सबसे पहले हम देखेंगे रानी का, रानी का है बाईस पॉइंट टू फाइव, ठीक है। और फिर देखते हैं रवि का, रवि का इक्कीस आया और राजू का देखिए साढ़े बाईस आया, ठीक है। और देखिए इसी प्रकार से रेखा का कितना है, साढ़े इक्कीस। सबसे ज़्यादा किसका है इसमें, सबसे ज़्यादा इसमें राजू का, राजू का कितना बाईस पॉइंट फाइव। ये क्वेश्चन का हमारा आंसर रहेगा, राजू भैया को सबसे ज़्यादा एवरेज मार्क्स मिले, सबसे ज़्यादा औसत मार्क्स मिले, ठीक है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको आज का प्रैक्टिस सेट समझ में आया होगा। सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर थे। इस टाइप का एक और शानदार प्रैक्टिस सेट लेकर कल फिर आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।